अरे Rohit Sharma भाई, ये क्या सीन चल रहा है? सुने हैं कि Ishan kishan पहले वनडे में नहीं खेल पाएगा और हमें भी पहले वनडे में खिलाने का बहुत कम चांस है। मतलब ये क्या चल रहा है भैया? Ishan kishan अपने पिछले मैच में डबल शतक ठोक कर आए हैं और हमने पिछले टी ट्वेंटी में भैया शतक ठोका है, उसके बावजूद भी हमारे खेलने में भैया दिक्कत हो रही है। अरे भैया Ishan kishan को तो एक दिन पहले ही बाहर कर दिया। अरे टॉस होता है, उसके बाद टीम का पता चलता है कौन खेल रहा है कौन नहीं, लेकिन नहीं भैया Ishan kishan को एक दिन पहले से ही आउट कर दिया टीम से और हमारे ऊपर भी ऐसी तलवार लटक रही है। सुने हैं कि हमको भी खेलना मुश्किल लग रहा है कि अगर पाँच छः गेंदबाजों के साथ उतरते हो। मतलब ये चल के आ रहा भैया, क्या नशेबाजें हो रही हैं चैन के नाम पर के। अरे भैया हम रन भी बनाए फिर भी हम टीम से बाहर हो जाते हैं। मतलब के एल राहुल भाई साहब कुछ नहीं कर पाते, पिछले दस बारह मैचों में देख रहे हैं उनको दस बारह रन बने और वो फिर भी टीम में। भैया ये नहीं सहेंगे, हम दंगे कर देंगे। अरे सूर्य यादव ऐसी बात नहीं है भैया, अभी Ishan kishan को बाहर क्या है, तुमको नहीं क्या है अभी बाहर, तुम्हारे बारे में तो सोचा जाएगा मैच से पहले भी बाहर करना है कि नहीं करना है। हो सकता है तुमको आराम दे दिया जाए इस मैच में, इसलिए थोड़ी सी दिक्कत हो रही है। बाकी के एल राहुल के लिए लास्ट मौका है, अगर उनका बल्ला ना चला तो फिर भाई गुड बाय हो जाएगा उनके साथ भी। अरे भाई ये क्या बकवासबाजी है, मतलब हमें जबरदस्ती आराम दे दिया जाएगा। अबे भैया ये के एल राहुल को क्यों नहीं देते तुम आराम, ये बताओ पहले तो। मतलब ये करता क्या है भैया, क्या ये दोस्ती है तुम्हारी, क्या है भैया, क्या जुगाड़बाजी जिसकी वजह से उनको खिलाया जा रहा है। अरे भैया ये सीन बिल्कुल भी अच्छा नहीं चल रहा है टीम में। अरे कोहली भाई ये क्या हो रहा है भैया, जब से तुम कप्तानी से हटे हो भाई, जब से ऐसे ही सीन चल रहा है यार। अरे तुम्हारी कप्तानी में तो ऐसा कुछ नहीं होता था। अभी पता ना भैया ये हर मैच में तो कप्तान बदलते हैं, हर मैच में टीम बदलते हैं। अबे भैया हमसे बिल्कुल भी ना साथ जा रहा, इससे अच्छा तो हम क्रिकेट ही छोड़ दें। अबे भैया दस सालों में बड़ी मुश्किल से तो हमें मौका मिला, उसके बाद हमको जबरदस्ती आराम देते हैं, हमें आराम की जरूरत भी नहीं होती उसके बाद फिर। अबे भैया हमसे ना साथ जा रहा है, ये जितनी भी गड़बड़ हो चल रही है। अरे सूर्य कुमार भाई समझ में मेरे भी नहीं आ रहा क्या नशेबाजियां चल रही है भैया, चैन के नाम पे एकदम भैया नशा चल रहा है। अबे किसी को भी खिला रहे हैं, किसी को भी बाहर बैठा रहे हैं, ये पता ना क्या हो रहा है। अरे भाई शर्मा जी क्या सीन चल रहा है भैया, अपने suryakumaryadav को बाहर बैठाने की बातें चल रही पहले वनडे से। मतलब ये पिछले भैया टी ट्वेंटी में शतक मार के उसके बाद ही बाहर बैठाओगे। और अब Ishan kishan जिसने पिछले वनडे में भैया अपने में लास्ट वनडे में डबल शतक ठोका था, उसको बाहर बैठा ही दिया एक दिन पहले वो भी। अरे भैया ऐसा कहीं होता है कहीं, इसी टीम में चल रहा है ये सीन तो। भाई जब हम कप्तान थे जब तो ऐसी बेकार की बात नहीं होती थी। अरे शर्मा जी यार तुम बाहर बैठा हो तो अपने आप को बैठाओ, के एल राहुल को बैठाओ, लेकिन नहीं भाई तुम तो के एल राहुल को खिलाते जा रहे हो भैया, क्या सीन चल रहा है, के एल राहुल को बार बार टीम में ला रहे हो। अबे भैया इनसे अच्छा तो अपना ऋषभ पंत वही था, उनको जल्दी सी ठीक हो जाए वो। बाकी भैया नशेबाजियां अलग ही चल रही हैं। बताओ शुभमन गिल खेलेगा भैया, जो दो दिन से आया लौंडा कुछ ना करा, दो मैचों में मुश्किल से चला, उनको खिलाया जा रहा। सूर्या और भैया तुम्हारे साथ बहुत ही बुरा हो रहा है Ishan kishan, भैया हम कुछ नहीं कर सकते इसमें। अरे Virat Kohli भैया बाहर बैठाने की भी कोई वजह होनी चाहिए। अब इसका क्या मतलब है भैया, शुभमन गिल और वो के एल राहुल खेलेंगे तो भाई हमको बाहर बैठना पड़ेगा। भाई भैया ऐसा कहीं दुनिया में होता है? अब भैया इससे अच्छी बल्लेबाजी तो हम नहीं कर सकते। अबे पिछले वनडे में हमारा डबल शतक है, अपने सूर्य भाई ने पिछले टी ट्वेंटी में शतक मार के आए हैं, उसके बावजूद भी ये हाल है भैया, इससे अच्छा हमसे ना खेला जाएगा भैया, फिर तो और खिलाड़ी आना पड़ेगा। इस हालत से ये टीम कभी वर्ल्ड कप नहीं जीत पाएगी।